आउजब लाहिमिन शेटानि रजीम बिस्म लाहिव रह्मानि रहीम अस्सलाम वालेकूम और वेलकम यू इन दे प्रोग्राम MSQ फार्मसी रिविजिन क्लासिज Lecture No.2 में हम Drug of Choice पढ़ेंगे During Pregnancy याद रहे एक और उन तमाम लोगों के लिए जो अपनी फार्मसी नॉलेज को रिवाइब रखना चाहते हैं और उन तमाम फार्मसी के लिए जो इन पेशिंट, आउट पेशिंट या कम्नुटी फार्मसी पर काम कर रहे हैं के पास जरूर ये नॉलेज होनी चाहिए कि कौन-कौन सी दवाएं, एस ड्रग ऑफ च्वाइस तमाल की जाती है प्रेगनसी में हम इन वीडियो को बड़ा कंसाइस रखते हैं, हम तीन से चार में की वीडियो से विचले बना रहे होते हैं कि यह एफेक्टिव रहे हैं और आप कमवक्त में मैक्सिमम चीज़ हैं गेन कर सकें तो आगे आगे पट्टे हैं III । इस वक्त इ स्क्रीन पर हमारी सामने किया जा सकता है breast cancer में femeira femeira is a brand जिसका active letrozole है hypertensive crisis में हम lebitolol इस्तमाल कर रहे होते हैं यहाद रहे hypertension एक अलग condition है hypertensive crisis color condition है analgesic जो हम safely इस्तमाल कर रहे होते हैं mostly acetaminophen को as a safe analgesic use किया जा रहा होता है epilepsy में हम phenobarbiton का इस्तमाल कर रहे होते हैं and nausea vomiting में हम piridoxine का इस्तमाल कर रहे होते हैं यह वह basic disease conditions हैं और इनके सामने हैं इनकी drugs of choice मौझूद हैं बहुत बैतर होगा अगर आप इस video के फॉरण बाद इसे note down करने की कुशिच करें और इसे लिखकर याद रखने की कुशिच करें इस gap के notes भी बन जाएंग इस तरीके से और यह तमाम slides slides share पर भी मौझूद होंगी अगर आप वहांसे download करना चाहिए तो download भी कर सकते हैं हम इस सीरीज को चार पार्ट्स में डिवाइड करते हैं और इंशाला एक दिन में हम 25 ड्रक्ट्रो पढ़ रहे होंगे अगर आपको कोई भी सवाल पूछना है तो आप 0333 224 3031 पर राफ्ता कर सकते हैं अपना बहुत अपना खैल लखेगा अलाहाफिस